दोस्तों भारत ही नहीं पूरी दुनिया में हर रोज ना जाने कितने लोग साप के काटने से अपना दम तोड़ देते हैं कई बार तो ऐसा होता है कि जिस साप को हम देखते हैं उसके बारे में हमें पता ही नहीं होता है कि वह साप कितना ज्यादा जहरीला है आज की इस वीडियो में हम दुनिया के 5 ऐसे सबसे जहरीले सांपों के बारे में बात करने वाले हैं जिन से आपको हमेशा बचके रहना चाहिए तो जादा समय न कमाते हो चली हम वीडियो की अब शुरुआत करते हैं मैं हूँ आकास पांडे और आप देख रहे हैं रोचक फैक्ट्स दोस्तों दुनिया के 5 सबसे जहरीले सांपों की लिस्ट में 5 वे नंबर पर आता है इस्टन टाइगर सांप दोस्तों इस्टन टाइगर सांप आपकी सोच से ज़्यादा खतरनाक है इसके जहर में ऐसे केमिकल होते हैं जो आपको मारने के साथ साथ पैरलाइज भी कर सकते हैं इस्टन टाइगर सांप अगर आपको कायदे से काटे तो आप मर सकते हैं लेकिन अगर इसका हलका सा भी जहर आपको छू लेता है तो पूरे चांस है कि आप पैरलाइज हो सकते हैं दोस्तों चौथे नंबर पर आता है ब्लैक मामबा ब्लैक मामबा एक ऐसा खतरनात साफ है जो धर्ती पर बहुत तेजी से चलता है कहा जाता है कि यह साफ लगभग 20 किलोमीटर प्रति घंटे के रपतार से दोड़ सकता है दोस्तों कहा जाता है कि यह अपने सिकार को लपकता है तो कम से कम 10 से 12 बार काटता है और अपने सिकार के सरीर में लगभग 400 मिली ग्राम जहर छोड़ देता है जिससे इंसान की तुरंद मौत हो सकती है दोस्तों इस लिष्ट में तीसे नंबर पर 100 स्केल वाइपर साप का नाम आता है दोस्तों इस साप के एक बायट में लगभग 70 मिलिग्राम जहर होता है जो एक हाथी को मारने के लिए पर्याप्त है इसके साथ ही अगर यह साप इंसानों को काट ले तो उनकी तुरंद मौत निश्चित है इस साप का कुछ मिलिग्राम जहर ही आपकी मौत का कारण बन सकता है तो सोची अगर 70 मिलिग्राम जहर आपके सरीर में चला जाएगा तो क्या हो सकता है दोस्तों इस लिष्ट में दूसे नंबर पर इंगलैंड टाइपन नाम का साप आता है दोस्तों इस साप के एक बाइट से आप यमराज की सीदे दर्शन कर सकते हैं ऐसा कहा जाता है कि इस साप के एक बाइट में लगभख 100 मिलिग्राम जहर होता है दोस्तों इंग्लेंड टाइपन नाम के साफ का 100 mg जहर ही 100 से अधिक लोगों को मौत की नीन सुनाने के लिए परयाबत है दोस्तों इस लिष्ट में पहले नमबर पर फिलिपीनी कोब्रा नाम का साफ आता है कहा जाता है कि अगर यह साफ आपको डस ले तो आपकी चंद मिन्टों में मौत सुनिश्चित हो जाएगी हलांकि दोस्तों भारती कोब्रा भी कम जहरीला नहीं होता है जो गाओं में जादतर आपके घरों के आसपास कई बार दिखाई दे जाता है इसलिए आपको कोब्रा जब भी दिखे तो सतर्क हो जाएं या हमारे जीवन के लिए बहुत ही जादा घातक है दोस्तों उमीद करते हैं आपको जानकारी पसंद आई होगी अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी सेयर किये जीगा ताकि उन लोगों को भी इस बारे में पता चल सके और अगर आपको मारे चैनल पर पहली बार विजिट किया हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा